भारत की जलवायु के बारे में थोड़ा सा पहले फैक्ट देख लेते हैं और फिर एक दूसरा वीडियो आएगा जिसमें उसका वन लाइनर के रूप में होगा। यह एक क्रैश कोर्स टाइप का है। इससे पहले भी जलवायु भारत के भूगोल के बारे में तीन चार वीडियो और उसके वन लाइनर फैक्ट के रूप में लोड हो चुका है। तो आशा करते हैं कि वो देखिए, अच्छा लगे तो जरूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। और देखते हैं भारत की जलवायु। जिस तरह भारत विशाल देश है या विभिन्न विविधताओं वाला देश है, अतः भारत में जलवायु भी एक जैसी नहीं है। जलवायु मतलब क्या? किसी क्षेत्र में लंबे समय तक जो मौसम की स्थिति होती है उसे उस स्थान की जलवायु कहते हैं। भारत की जलवायु कैसी है? तो यह उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु है। और मौसम यह क्या होता है? तो यह किसी स्थान पर थोड़े समय की, जैसे एक दिन, एक सप्ताह की वायुमंडलीय अवस्थाओं को वहाँ का मौसम कहते हैं। भारत में मौसम संबंधित सेवा 1875 ईस्वी में आरंभ की गई थी। तब इसका मुख्यालय शिमला में था। प्रथम विश्व युद्ध के बाद इसका मुख्यालय पुणे लाया गया। अब भारत के मौसम संबंधी मानचित्र यहीं से प्रकाशित होते हैं। भारतीय जलवायु को मानसून के अलावे प्रभावित करने वाले दो कारण, पहला है उत्तर में हिमालय पर्वत, इसकी उपस्थिति के कारण मध्य एशिया में आने वाली शीतल हवाएँ भारत नहीं आ पाती हैं, अतः भारत उष्णकटिबंधीय देश के रूप में विख्यात है। और दक्षिण में हिंद महासागर, इसकी उपस्थिति एवं भूमध्य रेखा की समीपता के कारण उष्णकटिबंधीय जलवायु अपने आदर्श स्वरूप में पाई जाती है और यह संपूर्ण भारत में वर्षा कराने के लिए जिम्मेवार है। मानसूनी पवनों द्वारा समय समय पर अपनी दिशा पूर्णतः बदल लेने के कारण भारत में चार प्रकार की ऋतुएं पाई जाती हैं। शीत ऋतु यह दिसंबर से मार्च तक, ग्रीष्म मार्च से जून तक, वर्षा जून से सितंबर तक, शरद सितंबर से और दिसंबर तक। ये तिथियां एक सामान्य सीमा रेखा को तय करती हैं। मानसून पवनों के आगमन एवं प्रत्यावर्तन, मतलब मानसून इस तरह से आता है लेकिन जब जाएगा तो यही यही जाने को प्रत्यावर्तन कहते हैं। तो मानसून पवनों के आगमन एवं प्रत्यावर्तन में होने वाला विलंब इनको पर्याप्त रूप से प्रभावित करता है। उत्तरी भारत के मैदानी भागों में शीत ऋतु में वर्षा पश्चिमी विक्षोभ या जेट स्ट्रीम के कारण होती है। राजस्थान में इस वर्षा को मावठ कहते हैं। जाड़े के दिनों में जनवरी फरवरी में तमिलनाडु के तटों पर या कोरोमंडल तट पर वर्षा लौटती हुई मानसून या उत्तर पूर्वी मानसून के कारण होती है। ग्रीष्म ऋतु में असम एवं पश्चिम बंगाल राज्यों में तीव्र आर्द्र हवाएँ चलने लगती है, जिनसे गरज के साथ वर्षा होती है। इन हवाओं को पूर्वी भारत में नॉर्वेस्टर, बंगाल में कालबैसाखी, कर्नाटक में इसे चेरी ब्लॉसम एवं कॉफ़ी वर्षा कहा जाता है, जो कॉफ़ी की कृषि के लिए लाभदायक है। आम की फसल के लिए लाभदायक होने के कारण इसे दक्षिण भारत केरल में आम्र वर्षा यानी मैंगो श्रावण कहते हैं।
उत्तर भारत के शुष्क भागों में ग्रीष्म ऋतु में चलने वाली गर्म एवं शुष्क हवाओं को लू कहते हैं। क्या? लू। वर्षा ऋतु में उत्तर पश्चिमी भारत तथा पाकिस्तान में उष्ण दाब का क्षेत्र बन जाता है, जिसे मानसून गर्त कहते हैं। इसी समय उत्तरी अंतः उष्ण कटिबंधीय अभिसरण यानी एन I T C की बात हो रही है, उत्तर की ओर खिसकने लगती है, जिसके कारण विषुवत रेखीय पछुआ पवन एवं दक्षिणी गोलार्ध की दक्षिणी पूर्वी वाणिज्यिक पवन विषुवत रेखा को पार कर यानी I T C T क्या हुआ, I T C Z, यह भारत के उत्तरी क्षेत्र में स्थित हो जाता है, जिस कारण भारत में क्या होगा तो भारत की स्थिति विषुवतीय प्रकार की हो जाएगी। अतः दक्षिणी गोलार्ध की दक्षिणी पूर्वी वाणिज्यिक पवन विषुवत रेखा को पार कर फेरेल के नियम के अनुसार वो अपने दाएं ओर घूम जाएंगी, तो क्या होगा, भारत की ओर भारत की ओर प्रवाहित होने लगती है, जिसे दक्षिण पश्चिम मानसून के नाम से जानते हैं। भारत की अधिकांश वर्षा लगभग 80 परसेंट इसी मानसून के कारण होती है। भारत की प्रायद्वीपीय आकृति के कारण दक्षिण पश्चिम के मानसून दो शाखाओं में विभाजित हो जाती है। यह अरब सागर और यह बंगाल की खाड़ी की शाखा है। अरब सागर शाखा को मानसून सबसे पहले भारत के केरल राज्य में जून के प्रथम सप्ताह में आता है। यहाँ यह पश्चिमी घाट पर्वत से टकराकर केरल के तटों पर वर्षा कराता है, जिसे ही मानसून प्रस्फुट कहते हैं। गारो, खासी एवं जयंतिया पहाड़ियों पर बंगाल की खाड़ी से आने वाली हवाएं दक्षिण पश्चिम मानसून की शाखा है, अधिक वर्षा लाती है, जिसके कारण इस यहाँ इसी मानसी राम मेघालय विश्व में सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करने वाला स्थान हो जाता है। मानसून की अरब शाखा तुलनात्मक रूप से अधिक शक्तिशाली होती है। दक्षिण पश्चिम मानसून द्वारा लाए गए कुल आर्द्रता का पैंसठ परसेंट भाग अरब सागर से तथा पैंतीस परसेंट भाग बंगाल की खाड़ी से आता है। अरब सागरीय मानसून की एक शाखा सिंध नदी के डेल्टा क्षेत्र से आगे बढ़कर राजस्थान के मरुस्थल से होती हुई सीधे हिमालय पर्वत से जा टकराती है, जहां वह धर्मशाला के निकट अधिक वर्षा कराती है। राजस्थान में इसके मार्ग में अवरोध न होने के कारण वहाँ डेजर्ट हो गया, क्योंकि अरावली पर्वत इसके समानांतर है। तमिलनाडु पश्चिमी घाट के पर्वत के कारण वृष्टि छाया क्षेत्र में पड़ जाता है, अतः यहाँ दक्षिण पश्चिम मानसून द्वारा काफ़ी कम वर्षा होती है। शरद ऋतु को मानसून प्रत्यावर्तन का काल कहते हैं। इस ऋतु में बंगाल की खाड़ी एवं अरब सागर में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति होती है। इन चक्रवातों से पूर्वी तटीय क्षेत्रों में मुख्यतः आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिमी तटीय क्षेत्रों में गुजरात में काफ़ी क्षति होती है और बहुत भारी मात्रा में वर्षा होती है। मौसम के अनुसार वार्षिक वर्षा का वितरण थोड़ा यह भी देख ले। जैसे दक्षिण पश्चिम मानसून जो जून से सितंबर तक, तो यही भारत में वर्षा का मुख्य कारण है। लगभग पचहत्तर परसेंट वर्षा इसी काल में होती है। परवर्ती मानसून अक्टूबर से दिसंबर में मात्र तेरह परसेंट और यह मुख्य रूप से तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के तटों पर वर्षा कराती है। पूर्व मानसून काल की वर्षा जो मुख्यतः तूफान से के कारण होता है, तो इसका नाम है, और यह मार्च से मई के बीच में दस परसेंट। और शीत ऋतु या उत्तर पूर्वी मानसून या हम लोग कहेंगे इसको कि पश्चिमी विक्षोभ से कारण होने वाली वर्षा तो दो दशमलव छः परसेंट। यही भारत में जलवायु का जो रिवीजन अगर किया जाए तो इतना ही कर सकते हैं। आगे अब हम लोग भारत के जलवायु के बारे में वन लाइनर देख लेते हैं। भारत की जलवायु की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता कौन सी है कि पवनों की दिशा में परिवर्तन। भारतीय मानसून का वर्णन सबसे पहले किस अरब विद्वान ने किया था? नाम था उसका अल मसूदी। अमृतसर की अपेक्षा निम्न अक्षांश पर स्थित होने के बावजूद शिमला अधिक ठंडा क्यों है? क्योंकि यह अधिक हाइट पहाड़ पर स्थित है। तमिलनाडु में शरदकालीन वर्षा अधिकांशतः किन कारणों से होती है? तो वह है उत्तर पूर्वी मानसून। दक्षिण पश्चिम मानसून किस प्रदेश में सर्वप्रथम प्रवेश करता है? तो केरल में। देश के किस भाग में मानसून के अरब सागर एवं बंगाल की खाड़ी दोनों ही शाखाओं से वर्षा होती है? तो वह है पंजाब। असम, पश्चिम बंगाल तथा उड़ीसा राज्यों में मानसून पूर्व आने वाली तड़ित झंझाएं किस नाम से जानी जाती है? तो उसका नाम है नॉर्वेस्टर। भारत के कोरोमंडल तट पर सर्वाधिक वर्षा तो अक्टूबर से नवंबर में। भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में शीतकालीन वर्षा का कारण क्या है? तो पश्चिमी विक्षोभ है। भारतवर्ष में सर्वाधिक वर्षा होती है पश्चिमी घाट एवं हिमालय क्षेत्र तथा मेघालय में, यानी नॉर्थ ईस्ट। भारत में सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करने वाला स्थान माउसिनराम या माउसिनरम। भारत में सबसे अधिक तथा सबसे कम वर्षा प्राप्त करने वाले दो राज्य, सबसे अधिक मेघालय, सबसे कम राजस्थान। माउसिनराम तथा चेरापूंजी में अधिक वर्षा क्यों होती है? क्योंकि यहाँ की पहाड़ियाँ कीप की आकृति की, यानी ये हवाओं को आने तो देती हैं लेकिन जाने न देती हैं। दिल्ली में अधिक वार्षिक तापांतर का कारण समुद्र से अधिक दूरी। भारत के किस भाग में सर्वाधिक दैनिक तापांतर पाया जाता है? तो राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्रों में। जम्मू कश्मीर में होने वाली शीतकालीन वर्षा का कारण पश्चिमी विक्षोभ है। किस राज्य पर सबसे कम वार्षिक वर्षा होगा? तो किस क्षेत्र पर? तो लेह है, यानी लद्दाख है। यदि भारत में कर्क रेखा के स्थान पर विषुवत रेखा होती तो यहाँ की जलवायु कैसी होती? तो क्या होता? तो अधिक तापमान होता और अधिक वर्षा होता। मानसून वर्षा की विशेषता नहीं है वर्षा होने वाले दिनों की निरंतरता, यानी मानसून रुक रुक के वर्षा कराती है। भारत का अधिकांश भाग कर्क रेखा के उत्तर में है, पर इसे एक उष्णकटिबंधीय देश क्यों कहते हैं? क्योंकि हिमालय के कारण। पुणे में यहाँ देखिए, पुणे से मुंबई में कम वर्षा क्यों होती है? क्योंकि बीच में पहाड़ है, अतः पहाड़ सारा हवा रोक लेगा और बॉम्बे में वर्षा और पुणे वृष्टि छाया क्षेत्र में है। यद्यपि भारत का केवल दक्षिणी भाग उष्णकटिबंध में स्थित है, तथापि संपूर्ण भारत की जलवायु उष्णकटिबंधीय क्यों है? ऊंची हिमालय पर्वत श्रेणियां उत्तरी ठंडी हवाओं से इसकी रक्षा करती है। भारत में वर्षा का औसत तो वार्षिक वर्षा 118 सेंटीमीटर। मानसूनी जलवायु की प्रमुख विशेषता वायु की दिशा में मौसमी परिवर्तन है। भारत के उत्तर पश्चिम भाग में शीतकाल में वर्षा होती है पश्चिमी विक्षोभ से। भारत के उत्तरी मैदानों में शीतकाल में वर्षा होती है पश्चिमी विक्षोभ से। भारत के किन क्षेत्रों में 200 मिलीमीटर वर्षा होती है? तो वह है जम्मू कश्मीर।
आंध्र, आम्र वर्षा तो यह बिहार एवं बंगाल में मार्च अप्रैल में होने वाली वर्षा को आम्र वर्षा कहते हैं। भारत में सबसे कम वर्षा का क्षेत्र कच्छ से लेकर पंजाब, हरियाणा तक है। और भारतीय उपमहाद्वीप पर ग्रीष्म ऋतु में उच्च तापमान एवं निम्न दाब हिंद महासागर में वायु का कर्षण करती हैं, जिसके कारण क्या प्रभावित होगा? तो दक्षिण पश्चिम मानसून। दक्षिण पश्चिम मानसून काल में निम्नलिखित स्थानों में से सबसे कम वर्षा कहाँ होती है? तो वह चेन्नई में होती है। ग्रीष्म काल में आने वाले तूफानों को किस राज्य में काल बैसाखी कहते हैं? तो वह पश्चिम बंगाल में कहते हैं। विश्व में सर्वाधिक वर्षा माउसिनराम में होने के कारण पहाड़ियों का कीपाकार आकृति में होना। दक्षिण पश्चिम मानसून में संपूर्ण भारत में कुल कितने परसेंट वर्षा मिलती है? तो लगभग पचहत्तर परसेंट। चेन्नई में जाड़ों में वर्षा होती है उत्तर पूर्वी मानसून के कारण। चेन्नई की जलवायु कोलकाता के जलवायु की तुलना में गर्म है। क्यों? जबकि दोनों स्थान समुद्र तट पर स्थित हैं। चेन्नई विषुवत रेखा के समीप है। मानसून निवर्तन में से सबसे अधिक वर्षा कहाँ होती है? तो चेन्नई में। भारत के पश्चिमी तटों में ग्रीष्म में अति उच्च वर्षा मुख्यतः किसके कारण होती है? तो उष्णकटिबंधीय अवस्थिति के कारण। अक्टूबर और नवंबर के महीनों में कहाँ अधिक वर्षा होगी? तो कोरोमंडल तट पर। अक्टूबर गर्मी का प्रमुख कारण क्या है? अक्टूबर में गर्मी तो उच्च आर्द्रता के साथ संबंध उच्च तापमान। भारत के किस राज्य में जाड़े के मौसम में वर्षा होती है? तो तमिलनाडु में। भारत के पश्चिमी समुद्र तट पर वर्षा किस मानसून से होती है? तो दक्षिण पश्चिम मानसून। किस राज्य में प्रत्यावर्ती मानसून का अधिक प्रभाव है? तो वह तमिलनाडु। मानसून किस भाषा का शब्द है? तो वह अरबी। भारत की सर्वाधिक वर्षा मुख्यतः प्राप्त होती है दक्षिण पश्चिम मानसून से। उत्तर पूर्वी मानसून से सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य है तमिलनाडु। कौन सा एक सबसे पुराना सूखा स्थान है? तो वह है लेह। यह भारत की जलवायु के बारे में शॉर्ट रिवीजन था। आशा करते हैं कि अच्छा लगे तो जरूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।